आज का हमारा ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हम सभी को पता है जो भी हमारे इलेक्ट्रीशियन होते हैं, इन इलेक्ट्रीशियन को वायरिंग का नॉलेज होना काफी ज्यादा जरूरी है और इसी वजह से इलेक्ट्रीशियन से इंटरव्यू में सबसे ज्यादा वायरिंग से जुड़े हुए ही सवाल पूछे जाते हैं। और इन सभी सवालों के अंदर एक सबसे बड़ा मुख्य सवाल यह आ जाता है कि आखिरकार वायरिंग कितने टाइप्स की होती है। तो इस सवाल का क्या जवाब है वही आज के छोटे से वीडियो में हम जान लेंगे। दोस्तों हम सभी को वायरिंग के टाइप जानने के साथ साथ यह भी पता होना चाहिए कि आखिरकार जो वायरिंग के टाइप्स बांटे जाते हैं ये किन किन फैक्टर को लेके बांटे जाते हैं। अगर मैं इसका जवाब देते हुए आपको समझाऊं तो हम सभी को पता है जो भी वायरिंग होगी हम कोशिश करेंगे कि वो वायरिंग की ड्यूरेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा हो। मतलब कि अगर कहीं पे कॉमर्शियल वायरिंग हो रही है, कोई बिल्डिंग वगैरह में वायरिंग हो रही है, हमारी इंडस्ट्री के अंदर, घरों के अंदर कहीं पे भी वायरिंग हो रही है, वो हमारी वायरिंग ड्यूरेबल तो है, हमारी जहाँ पे वायरिंग हो रही है वहाँ की वर्किंग प्रोसेस कैसी है, वहाँ पे लोग किस किस उपकरण का उपयोग कर रहे हैं, उन सभी चीजों को झेलने लायक हमारी वायरिंग है या नहीं। मतलब कि सबसे पहली चीज वायरिंग के टाइप्स बांटते समय सबसे पहले उसकी ड्यूरेबिलिटी को देखा जाता है। इसके अलावा एक और चीज देखी जाती है, वो हो जाता है हमारा सेफ्टी। मतलब कि कल को किसी कारण किसी व्यक्ति को इलेक्ट्रिकल शॉक ना लग जाए, बाई चांस कहीं पे लीकेज हो रहा है तो वो लीकेज हमारी पूरी बिल्डिंग में ना फ्लो होने लग जाए, इन सब चीजों को भी सेफ्टी में देखा जाता है। इसके अलावा दोस्तों तीसरा एक और फैक्टर आ जाता है हमारा अपीयरेंस का। मतलब कि हमने जो भी वायरिंग करी है ये वायरिंग दिखने में तो अच्छी लग रही है या नहीं लग रही, ये काफी ज्यादा बड़ा फैक्टर हो जाता है। क्योंकि अगर हम वायरिंग को अच्छे से अपीयरेंस नहीं करेंगे, उसकी अच्छे से फिनिशिंग नहीं करेंगे, तो वह वायरिंग हमारे पूरे रूम को, पूरे हॉल का लुक को बिगाड़ देगी। तो एक अपीयरेंस भी मुख्य फैक्टर हो जाता है कि आखिरकार वायरिंग किस तरीके से दिख रही है। इसके अलावा दोस्तों एक और मुख्य फैक्टर आ जाता है हमारा कॉस्टिंग को लेके कि हम जो भी वायरिंग कर रहे हैं उसकी कॉस्टिंग क्या है, वह महँगी तो नहीं पड़ रही दूसरी वायरिंग के मुकाबले। इसके अलावा दोस्तों दो और मुख्य फैक्टर आ जाते हैं। एक हो जाता है हमारा एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी का मतलब ये हो जाता है कि हमने जो भी वायरिंग करी उसके ना हमने जो भी प्लग दिए, जो भी सॉकेट दिए, वो आसानी से एक्सेस तो हो पा रहा है ना, कहीं हमने काफी ज्यादा हाइट पे तो वायरिंग नहीं कर दी। और साथ ही में अगर हमें भविष्य में कोई प्लग सॉकेट की लोकेशन को चेंज करनी है तो वह भी इजिली हम कर सकते हैं नहीं कर सकते, तो एक फैक्टर ये भी हो जाता है। और दोस्तों आखिरी के अंदर एक और हो जाता है हमारा मेंटेनेंस कॉस्ट। इस मेंटेनेंस कॉस्ट में कई सारी चीजें आ जाती है, जैसे कि कोई वायरिंग खराब हो गई तो उसको रिपेयर करना। इसके अलावा हो सकता है कि हमारे दस बीस साल हो गए, अब हम चाहते हैं हमारे पूरे घर की वायरिंग को रिप्लेस करना, तो वो चीज भी पॉसिबल है, वो महँगा तो नहीं पड़ रहा। तो दोस्तों यह जो सभी फैक्टर मैंने आपको बताए, इन सभी को देखते हुए हमारी वायरिंग के टाइप्स बांटे गए हैं, अलग अलग प्रकार बांटे गए हैं। लेकिन अब हम मुख्य सवाल पे आ जाते हैं कि आखिरकार House Wiring मुख्य कितने टाइप्स की होती है। तो दोस्तों देखिए House Wiring या फिर जहां पे भी आप वायरिंग कर रहे हैं, इसको आप मुख्य चार टाइप्स में देख रहे होते हो। एक हो जाता है हमारे cleat wiring हो जाती है, दूसरी एक हो जाती है हमारी batten wiring, तीसरी हो जाती है दोस्तों हमारी conduit wiring, और फोर्थ हो जाती है दोस्तों हमारी casing capping wiring. अब दोस्तों हम नेक्स्ट इन चारों वायरिंग में क्या अंतर होता है, कौन सी वायरिंग किस जगह की जाती है, कैसे की जाती है, इसको भी हम अच्छे से समझ लेते हैं। दोस्तों अगर हम सबसे पहले cleat wiring की बात करें तो cleat wiring को एक तरह से आप टेम्पररी यूज होने वाली वायरिंग बोल सकते हो। अब आखिरकार हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, cleat wiring जो होती है दोस्तों ये cleat wiring करना काफ़ी ज़्यादा इजी होता है, हम इसे फटाफट से कर सकते हैं और दूसरी चीज़ ये काफ़ी ज़्यादा चीप होती है, मतलब कि हम इसे काफ़ी कम कीमत में कर सकते हैं। अभी दोस्तों cleat wiring होती किस तरीके की है, मैं थोड़ा एग्जाम्पल बताऊं तो क्या होता है दोस्तों, cleat wiring के अंदर हमारे कुछ इस प्रकार की क्लीट हमें मिल जाती है, यानी एक तरीके के सॉकेट हमें मिल जाते हैं। और यह जो क्लीट हमें दी जाती है, इस क्लीट को हम दीवार में, हमारे कहीं पिलर पे, कहीं पे भी हम इसको हैंग कर देते हैं और उसके बाद में यहाँ पे ऊपर से हम इस क्लीट के ऊपर से यहाँ से वायर निकाल लेते हैं और वायर निकालने के बाद में हम वापस से इस क्लीट को ऊपर से ढक देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी cleat wiring होती है। लेकिन दोस्तों अगर हम नेक्स्ट batten wiring की बात करें तो batten wiring जो होती है ये एक तरह से आप बोल दीजिए कि हमारे पुराने टाइप की वायरिंग है, हमारे ओल्ड टाइप की वायरिंग है। यानी कि जब हमारी कंड्यूट टाइप की, केसिंग टाइप की वायरिंग नहीं आती थी ना, उस समय सभी घरों में जो पुराने घर होते थे वहां पे batten wiring होती थी। batten wiring में दोस्तों जहां पे भी हमको वायरिंग करनी होती है, जैसे कि मान लीजिए ये हमारी एक वॉल है, इस वॉल पे मेरे को वायरिंग करनी है इस जगह पे, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इस जगह पे एक लकड़ी के फंटे को ठोक दूंगा, लकड़ी के फंटे को लगा दूंगा और फिर बाद में मैं इसके ऊपर वायर को लगा दूंगा। और दोस्तों ये जो वायर होगा, इस वायर को हम नॉर्मल क्लिप की मदद से हैंग कर देंगे ताकि ये वायर इधर उधर ना निकले। तो दोस्तों इस तरीके से batten wiring होती है। लेकिन अभी हम नेक्स्ट बैटन को छोड़ के कंड्यूट के ऊपर आ जाते हैं कि conduit wiring क्या होती है और casing wiring क्या होती है। इन दोनों को देख लेने के बाद में हम इन सभी वायरिंग के अंदर क्या नुकसान है और क्या फायदे इनके, वो भी देख लेंगे। तो दोस्तों ये जो conduit wiring होती है सिंपल सी ऐसी है, हमारी क्या होती है, हमारे पाइप होते हैं, उन पाइप को हम उपयोग लेते हैं वायरिंग करने के लिए। आपने कई बार देखा होगा ऐसे हमारे गोल गोल पतले पतले पाइप को हम उपयोग में ले रहे होते हैं। तो दोस्तों जिस वायरिंग में हम ये पाइप उपयोग में ले रहे होते हैं यही हमारी conduit wiring होती है। अब ये जो पाइप होते हैं, पाइप दो टाइप के हो जाते हैं, इसलिए conduit wiring भी दो टाइप की हो सकती है। एक हो जाती है हमारी पीवीसी conduit wiring, दूसरी हो जाती है हमारी स्टील conduit wiring. लेकिन अधिकतर केस में आप क्या देखेंगे, अधिकतर केस में हम पीवीसी ही conduit wiring का उपयोग कर रहे होते हैं क्योंकि स्टील हमारी थोड़ी सी कॉस्टली पड़ती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी करते हैं कि कुछ जगह पर तो स्टील के कंड्यूट का उपयोग ले लेते हैं और बाकी जगह पे पीवीसी। जैसे हमारे छतों के ऊपर जो सीलिंग होती है आरसीसी के समय हमारे स्टील के कंड्यूट ले लेते हैं, बाकी समय हम पीवीसी लेते हैं। इसके बाद में दोस्तों मैं एक और चीज आपको बताऊं कि जो conduit wiring होती है, चाहे आप उसको पीवीसी में करो चाहे स्टील में करो, ये उसके बाद में भी तीन टाइप्स में बढ़ जाती है। ये आपको पता होना काफी ज्यादा जरूरी है क्योंकि conduit wiring जो होती है वो आज के समय सबसे ज्यादा हो रही वायरिंग है। इसके बाद में दोस्तों सेकंड टाइप की हो जाती है हमारी concealed conduit wiring और थर्ड हो जाती है दोस्तों हमारी सेमी concealed conduit wiring. अब आखिर इन तीनों में क्या अंतर है, तो सिंपल सा अंतर है दोस्तों, आपने कई सारे घरों में, एक गांव में अधिकतर केस में देखा होगा कि हमारे जहां पे भी हम ये conduit wiring कर रहे होते हैं ना, उस पाइप की मदद से वो हम दीवार के ऊपर ही लगा देते हैं, यानी दीवार के ऊपर ही हम क्लिप की मदद से ठोक देते हैं। चाहे हम हमारी सीलिंग मतलब छत पे लगाए तो वहां पर भी हम उस पीवीसी को ऊपर से ही डायरेक्ट ठोक देते हैं और वायरिंग को कर लेते हैं। तो जो भी हम सरफेस पे डायरेक्ट दीवार पे हम हमारे पाइप को लगा रहे हैं तो वो जो हो जाती है वो हमारी सरफेस कंड्यूट हो जाती है। इसके बाद में हम कंसील्ड कंड्यूट उसे बोलते हैं जिसके अंदर हमने जो भी ये कंड्यूट है इन कंड्यूट को हमने वॉल के अंदर कर रखा है। अगर हम सीलिंग के कंड्यूट की बात करें तो उसको हम क्या करते हैं, आरसीसी के समय ही अंदर कर देते हैं वॉल के, और बाकी अगर हम दीवार के वॉल की अगर कंड्यूट की बात करें तो उसको हम बाद में गिट्टी खोद कर हमारे कंड्यूट को अंदर कर देते हैं और वापस से ऊपर से पैक कर देते हैं। तो ये हो जाती है हमारी कंसील्ड कंड्यूट। और दोस्तों एक और होती है सेमी कंसील्ड कंड्यूट। ये सेमी कंसील्ड कंड्यूट भी आप कई जगह देख रहे होते हो। इसके अंदर क्या होता है, सब सीलिंग सीलिंग की जो कंड्यूट होती है ना उसको ना हम आरसीसी के समय दीवार के अंदर कर देते हैं, बाकी जो कमरे की जो वॉल है उसकी जो कंड्यूट होती है वो हम बाहर ही रख लेते हैं। तो ये जो हो जाती है ये हो जाती है सेमी कंसील्ड कंड्यूट, मतलब कि आधी जगह तो हमने कंसील्ड कंड्यूट ले लिया, लेकिन बाकी जगह हमने नॉर्मल सरफेस कंड्यूट को ही उपयोग में लिया। तो दोस्तों ये तीन टाइप की हमारी conduit wiring होती है, ये आपको क्लियर रखना है। इसके बाद में आखिरी के अंदर हमारी आ जाती है केसिंग एंड केपिंग टाइप की वायरिंग। इसके अंदर क्या होता है, हमारी दो चीजें होती है, एक हो जाता है हमारा केसिंग और दूसरी हो जाती है केपिंग। केसिंग का मतलब हो गया एक तरह से हमारी नालियां, आपने देखा होगा इस तरीके से हमारी केसिंग रहती है, ये पीवीसी की भी रहती है और वुडन की भी रहती है, ये बात ध्यान रखना। लेकिन जो वुडन होता है ये वुडन आपको ना के बराबर ही देखने को मिलेगा, आपको बस पीवीसी ही केसिंग देखने को मिलेगी। और इस केसिंग को दीवार पे पहले ठोक दिया जाता है और उसके बाद में जो भी वायर होता है वो वायर इस केसिंग के अंदर डाल दिया जाता है और उसके बाद में इस केसिंग की नाली को कैप से ढक दिया जाता है। तो ये हो जाती है हमारी casing capping wiring. तो दोस्तों अभी हमने सभी वायरिंग किस तरीके से होती है इसको जान लिया, लेकिन अगर मैं अब आपको इनके बीच में थोड़ा थोड़ा सा अंतर बताऊं किसके क्या फायदे किसके क्या नुकसान है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हमारी जो भी वायरिंग होती है इनको कई सारे फैक्टर में बांटा जाता है, जैसे कि कॉस्ट को लेकर बांटा जाता है कि कौन सी महंगी पड़ रही है, इसके अलावा सेफ्टी के नजरिए से देखा जाता है, इसके अलावा अपीयरेंस के नजरिए से देखा जाता है कौन सी ज्यादा अच्छी लग रही है, इसके अलावा हमारा मेंटेनेंस कॉस्ट देखा जाता है कि बाद में अगर कोई फॉल्ट आएगा तो कौन सा ज्यादा अच्छा रहेगा, इसके अलावा हमारी सेफ्टी देखी जाती है। तो ये कई सारे फैक्टर होते हैं। अभी हम लाइन बाय लाइन देख लेते हैं कि कौन सी वायरिंग हमारी किस केस में हमें फायदा पहुंचाती है। सबसे पहले दोस्तों अगर हम कॉस्ट की बात करें कि इनिशियली कॉस्ट किसमें ज्यादा लगता है और कम लगता है, तो दोस्तों स्टार्टिंग में जब भी हम वायरिंग कर रहे होते हैं तो उसमें जो सबसे सस्ती वायरिंग पड़ती है वो हमारी cleat wiring हो रही होती है। और इस cleat wiring से थोड़ी सी महंगी हो जाती है हमारी batten wiring, क्योंकि batten wiring के अंदर हमने देखा कि पुराने टाइम में हो रही थी, इसके अंदर वुडन का भी उपयोग, लकड़ी का भी उपयोग कर रहे होते हैं, तो वुडन की वजह से थोड़ी सी महंगी हो जाती है। इसके बाद में दोस्तों हमारी casing capping wiring होती है और आखिरी के अंदर हमारी concealed conduit wiring हो जाती है। तो concealed conduit wiring इसलिए महंगी हो जाती है क्योंकि इसके अंदर गिट्टी के खर्चे भी आ जाते हैं, क्योंकि वायरिंग को अंदर करना होता है, तो इसलिए कंसील्ड कंड्यूट और भी महंगी हो जाती है। तो दोस्तों ये हमने कॉस्ट की बात करी। इसके बाद में दोस्तों एक और फैक्टर आ जाता है कि आखिरकार कौन सी वायरिंग करने में कितना समय लग रहा है। तो सबसे कम समय जो वायरिंग करने में लगता है वो होता है cleat wiring करने में, क्योंकि cleat wiring के अंदर हमको सिर्फ क्लीट लगाना है और हमारे वायर को इसके ऊपर हैंग कर देना है। लेकिन इसके बाद में अगर हम देखें तो batten wiring में थोड़ा ज्यादा समय लगता है क्लीट के कंपेयर में, क्योंकि इसके अंदर हमको पहले वुडन को भी लगाना पड़ता है, तो वुडन फिटिंग का भी हमको टाइम जोड़ना पड़ेगा। इसके बाद में दोस्तों हमारी casing capping wiring में भी समय लगेगा। तो casing कैपिंग में इसलिए क्योंकि पहले हम केसिंग लगाएंगे, केसिंग को स्क्रू से फिट करेंगे, उसके बाद में हम वायरिंग करेंगे, तो इसमें भी समय लगता है। और फिर सबसे ज्यादा समय हमारी इस कंसील्ड कंड्यूट में लगता है। कंसील्ड कंड्यूट में इसलिए ज्यादा लगता है क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया इसमें पूरी गिट्टी होती है, आरसीसी के समय लगती है, तो इसमें काफी ज्यादा समय लग जाता है। तो इसी समय के फैक्टर को और कॉस्ट के फैक्टर को देखते हुए ही हमारी जो cleat wiring होती है दोस्तों, इसको टेम्पररी पर्पज से काफी ज्यादा यूज किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, आपसे इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि हम टेम्पररी पर्पज से कौन सी वायरिंग को उपयोग में लेते हैं, तो वहां पर आपको बताना है cleat wiring को उपयोग लेते हैं। टेम्पररी पर्पज का मतलब क्या होता है, मैं इसको भी थोड़ा सा आपको बताऊं तो जैसे कि हमारे जैसे मेले हो गए, हमारे कहीं पे मैरिज के टेंट लग रहे हैं, हमारा कहीं पे कुछ दिनों के लिए एक छोटा सा कैंप लग रहा है, दो चार दिनों के लिए, मतलब टेम्पररी पर्पज से कैंप लग रहा है, ऐसी जगह पे हम हमेशा cleat wiring को ही उपयोग करेंगे क्योंकि हमारी कम कीमत में भी लग जाती है, दूसरी चीज फटाफट से भी ये वायरिंग हो जाती है। तो इस तरीके से हमने एक डिफरेंस कॉस्ट को लेके और वायरिंग होने में कितना समय लगता है इसको लेके कर लिया। इसके बाद में दोस्तों हम नेक्स्ट मेंटेनेंस फैक्टर से इन वायरिंग को कंपेयर करें कि किसमें अगर कोई फॉल्ट हो जाएगा तो किसमें ढूंढना आसान होगा। तो cleat wiring में तो काफी ज्यादा आसान होगा, बेटन में भी काफी ज्यादा आसान होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों के अंदर जो भी वायर है वो वायर हमें साफ दिख रहा है, ये कहीं पे भी अंदर पैक नहीं है, तो इसलिए वायर में फॉल्ट ढूंढना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। अगर हमको वायर को फ्यूचर में रिप्लेस करना है तो वो भी काफी ज्यादा आसान हो जाता है। लेकिन अगर हम कंड्यूट की बात करें, कंसील्ड कंड्यूट की बात करें, तो इसके अंदर दोस्तों कंसील्ड कंड्यूट के अंदर फॉल्ट ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमें वायर तो अंदर से दिख ही नहीं रहा, अगर कोई अंदर फॉल्ट आ गया तो वो ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन अगर हम वायर को रिप्लेस करने की बात करें तो रिप्लेस करना हमारा कंसील्ड के अंदर इतना डिफिकल्ट नहीं होता, क्योंकि कंसील्ड कंड्यूट में क्या होता है, हमारे स्प्रिंग रहती है हमारे इलेक्ट्रीशियन के पास में, आपने देखी होगी, उस स्प्रिंग की मदद से डायरेक्ट हम वायर को रिप्लेस कर पाते हैं। और इसके बाद में दोस्तों हमारे casing कैपिंग के अंदर भी सेम वही चीज है। casing कैपिंग के अंदर थोड़ा सा हमारा एफर्ट लगता है अगर कोई वायर, वायर के फॉल्ट को देखना होता है या फिर उस वायर को रिप्लेस करना होता है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट हमारा डिफरेंस आता है अपीयरेंस को लेकर, कौन सी वायरिंग दिखने में अच्छी लगती है। अभी तक हम देख रहे थे कि सभी वायरिंग के अंदर cleat wiring का सबसे अच्छी हो रही थी, क्योंकि cleat wiring सस्ते में भी हो रही है, बाद में मेंटेनेंस भी ईजी है, हमारी फटाफट भी हो जाती है, तो हम cleat wiring को ही उपयोग में क्यों नहीं लेते। तो दोस्तों cleat wiring का उपयोग हर जगह नहीं लेने के पीछे का यही आ जाता है अपीयरेंस, मतलब कि कौन सी वायरिंग दिखने में ज्यादा अच्छी लगती है। तो आपने तो आप देखेंगे cleat wiring जो होती है दिखने में इतनी अच्छी नहीं लगेगी। क्यों नहीं लगेगी? क्योंकि पूरा वायर सामने सामने बाहर ही उतरा पुतरा दिखेगा। इसके अलावा कुछ समय के बाद में अगर हमने cleat wiring कर रखी है तो कुछ समय के बाद में जो क्लीट है वहां से वायर लूज होके हमारा वायर लटकने की समस्या आएगी, तो ये दिखने में बिल्कुल भी अच्छी लगती है। इसके अलावा फिर batten wiring बात करें तो batten wiring भी इतनी अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि हमारे घर के लुक को पूरा बिगाड़ सकती है, क्योंकि वुडन दिख रहा है, हमारा वायर दिख रहा है, तो वो सब चीज़ें हो गई। इसके बाद में दोस्तों कंसील्ड कंड्यूट सबसे अच्छी वायरिंग होती है दिखने के मामले में, क्योंकि इसके अंदर कहीं पे वायर दिखता ही नहीं है, हमारा पूरा दीवार के अंदर है, तो ये फायदा हो जाता है। इसके बाद में दोस्तों casing कैपिंग की बात आती है तो ये casing कैपिंग जो होती है क्लीट और बेटन से तो अच्छी दिखती है दिखने में, क्योंकि इसके अंदर पूरी अच्छे से कैप लग जाती है, वायर दिखता नहीं है। लेकिन अगर हम कंसील्ड कंड्यूट से कंपेयर करें तो ये भी दिखने में इतनी अच्छी नहीं लगती। तो दोस्तों कौन सी दिखने में अच्छी लगती है उसके ऊपर भी डिफरेंस बना लिया। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट एक डिफरेंस आता है एक्सेसिबिलिटी को लेके, कि कल को अगर हमको हमारी वायरिंग को आगे बढ़ाना है या फिर हमको इधर सॉकेट है तो इस सॉकेट को हमको इधर दूसरी जगह करना है तो वो किसमें आसान है। तो सिंपल सी बात है, हमारे क्लीट के अंदर तो बिल्कुल आसान है, क्योंकि क्लीट के अंदर हमको क्या सिर्फ दो क्लीट और कहीं पे हैंग करने हैं और हम आसानी से वायरिंग को आगे बढ़ा लेंगे। और सेम चीज़ बैटन के अंदर भी है, बैटन में भी ये हमको सिर्फ एक लकड़ी का फंटा जोड़ना है और हमारी आगे वायरिंग बढ़ जाएगी। कंड्यूट के केस में दोस्तों अगर हम कंसील्ड कंड्यूट की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन सरफेस कंड्यूट की बात करें और या फिर हमारा सेमी कंसील्ड की बात करें तो इसमें भी ईजी हो जाता है। और casing कैपिंग की बात करें तो casing कैपिंग के अंदर तो ये ईजी हो जाता है, क्योंकि हमें सिर्फ एक बाहर केसिंग लगानी होती है और हम वायरिंग को आगे बढ़ा देते हैं। लेकिन एक्सेसिबिलिटी के केस में सबसे ज़्यादा मुश्किल जो रहता है वो आपको पता होना चाहिए, वो होता है हमारा कंसील्ड कंड्यूट के अंदर, क्योंकि अगर हमें इसके अंदर हमारे स्विच बोर्ड को आगे दूसरी जगह शिफ्ट करना है तो हमें वापस से पूरे दीवार में गिट्टी करनी पड़ेगी, फिर वापस से हमारे पीवीसी को अंदर लगाना पड़ेगा, फिर वापस से उसे पैक करना पड़ेगा, तो इसमें समय लगता है। तो ये चीज हो जाती है हमारी एक्सेसिबिलिटी को लेके। इसके अलावा दोस्तों एक और मेन डिफरेंस आ जाता है हमारा सेफ्टी को लेके कि आखिरकार कौन सी वायर ज़्यादा सेफ है, कौन सी वायरिंग ज़्यादा सेफ रहती है। तो दोस्तों इस केस में हमारी जो कंसील्ड कंड्यूट जो होती है सबसे ज़्यादा सेफ होती है, क्यों होती है? क्योंकि हमारी जो वायर है वो वायर पूरा दीवार के अंदर है, तो इस वायर को ना किसी आग से प्रॉब्लम होने वाली है, ना हमारा कोई केमिकल से प्रॉब्लम होने वाली है, ना कोई सर्दी से, बारिश से, किसी भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। लेकिन अगर हम क्लेट की बात करें तो क्लेट के अंदर तो वायर बिल्कुल सामने ही है, अगर कहीं गलती से थोड़ी सी भी आग लगी तो वायर के अंदर भी आग जा सकती है। बैटन की बात करें तो बैटन तो बिल्कुल भी फायर प्रोटेक्शन नहीं रहेगी, क्योंकि इसके अंदर लकड़ी का उपयोग हो रहा है, तो लकड़ी तो और भी ज़्यादा आग आगे फैला सकती है। इसके बाद में अगर हम casing capping की बात करें तो इसमें भी हम पीवीसी का उपयोग कर रहे होते हैं, तो ये भी फायर प्रोटेक्शन में मामले में नहीं है। इसके अलावा ये सभी जो वायरिंग होती है, ये सभी वायरिंग हमारे बाहर ही हो रही है, तो जो भी बारिश होती है इन सब की वजह से इनकी लाइफ को अफेक्ट होता है। लेकिन जो कंसील्ड कंड्यूट होती है ये हमारे दीवार के वॉल के अंदर है, इस वजह से क्या होगा, इसकी जो लाइफ होगी, जो हमारे वायर की जो लाइफ लॉन्ग टाइम में रहेगी वो हमारी कंसील्ड कंड्यूट की ज़्यादा रहेगी। अगर हम एवरेज लाइफ की बात करें तो जो cleat wiring, batten wiring, casing wiring, इनके केस में क्या होता है, हमारे वायर की जो लाइफ होती है वो पाँच से दस साल तक बताई जाती है cleat wiring और batten wiring केस में। जबकि अगर हम casing wiring की बात करें तो यहाँ पे हमारी वायर की लाइफ को बीस साल तक बताया जाता है। और जबकि हम कंड्यूट की बात करें तो कंड्यूट के अंदर बीस साल के भी ऊपर पचास साल तक भी वायर की लाइफ को कई जगह बताया जाता है। तो दोस्तों ये मैंने आपको इन चारों वायरिंग के बीच में अंतर को बताया कि आखिर कौन सी वायरिंग कैसे होती है, किसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है। आज का ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा बन गया, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जो बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिक वीडियो आप पसंद करते हैं आज आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।